हेलो एंड welcome, आप सभी का स्वागत है current affairs daily by Knowledge Hub. तो आज है 4th February, तो आज से जुड़ी जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है वो हम लोग आज इस लेक्चर में जान लेते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट Current Affairs की Videos आपसे कभी मिस ना हो जाए। और अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप ज़रूर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर चुका हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की पहली न्यूज़ के साथ। सबसे पहली न्यूज़ है कर्नाटका के एक टेंपल है जिसका नाम है होयसाला। ये एक टेंपल है, ये नॉमिनेट हुई है यूनेस्को की जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स होती है ना, उस लिस्ट में ये अभी शामिल होने को है। ये देख सकते हैं, ये वो टेंपल है जिसको कहाँ अभी आ, लिस्ट किया जाएगा, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में। तो अब ये एक्चुअल में बात करें तो ये एक्चुअल में बेलूर जो जगह है, हेलेबिड जो जो टेम्प ये जो टेंपल है ये बेलूर, हेलेबिड और सोमनाथपुरा ये नामक ये टेंपल है, जो कि कहा जाता है कि इस कुछ इसमें आ, क्या कह सकते हैं, इंडिया की जो कल्चर होती है उस हिसाब से देखा जाए तो बहुत लोग, कुछ लोग मानते हैं ना इसमें कुछ ऐसी शक्तियाँ हैं, ये सारी चीज़ें वो माना जाता है कि इस टेंपल में है वो बोलकर। और ये कर्नाटका में है एक्चुअल में, और इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में लिस्ट में ये अभी ऐड किया गया है। तो अभी बाल बात कर लेते हैं यूनेस्को। तो यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. देखिए नाम में ही है यूनाइटेड नेशन, पहले तो आप ये ध्यान दीजिएगा यूनाइटेड नेशन, जिसका मतलब हो गया यूएन। अब बात करते हैं एजुकेशनल। एजुकेशनल के लिए ज़रूरी होता है और जितने भी साइंटिफिक चीज़ें होती हैं उसके लिए, और जो भी कल्चरल के लिए होते हैं उस चीज़ को लिए ये ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, यूनेस्को। इस तरह आप याद रख सकते हैं। बात कर लेते हैं यूनेस्को को जो डायरेक्टर जनरल है वो है अधुरे अजोले, ये वहाँ के मतलब डायरेक्टर जनरल है और इसकी हेडक्वार्टर्स जो कि पेरिस फ्रांस में है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको सिंपली याद रखना है। अगले न्यूज़ पे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश ने सेलिब्रेट कर रहा है मांडू फेस्टिवल। वो कहाँ पर? धार डिस्ट्रिक्ट जो है मध्य प्रदेश में, वहाँ पर ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जा रहा है। अब बात करते हैं ये मांडू फेस्टिवल, इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। ये फेस्टिवल टोटल तीन चार दिन की ये फेस्टिवल होती है, जो कि थर्टीएथ दिसंबर से लेकर थर्ड जनवरी तक ये सेलिब्रेट किया जाता है। कहाँ पर? धार डिस्ट्रिक्ट में। तो अब बात कर लेते हैं ये जो आ, मांडू, ये कहाँ पर, कहाँ कहाँ ये फेस्टिवल होता है। ये मांडू नाम का एक जगह है, वहाँ पर उज्जैन और इंदौर, ये तीनों जगह पर ये सेलिब्रेट किया जाता है।
अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश के बारे में। तो मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर है वो है शिवराज सिंह चौहान। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, जैसे कि Son Gharial wild life sanctuary, Veerana Veerangana Durgavati ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और कुछ इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स है जैसे कि राजा भोज इंटरनेशनल एयरपोर्ट और देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट, ये कुछ इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स हैं। अब इसको ध्यान दे सकते हैं। और ये पूछ, आपको ये भी पूछ सकता है कि ये जो फेस्टिवल है ये किस गॉड को डेडिकेट करके होता है, तो आप याद रख सकते हैं जो गणेशा गॉड है ना, उनके मतलब उनको उनको डेडिकेट कर कर ये फेस्टिवल मनाया जाता है। अगला है ग्लोबल सेंटर फॉर एक्सेलेंस की जो उन्होंने क्या किया है, in affordable and clean energy इन्होंने लॉन्च किया है, कहाँ किया, आईआईटी धारवाड़ में। फिर से बोलता हूँ, जो global centre of excellence in affordable and clean energy इन्होंने लॉन्च किया है आईआईटी धारवाड़ में। क्या अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये सारी चीज़ें ये कहाँ पर हुई है, आईआईटी धारवाड़ जो कि कर्नाटका में है। तो इतनी चीज़ें आपको पॉइंट टू पॉइंट याद रखना है। ग्लोबल सेंटर, ये ग्लोबल सेंटर है फॉर एक्सेलेंस, इस चीज़ को इन्होंने लॉन्च किया है। अब इसमें क्या होगा क्या नहीं होगा वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। बट अब बात कर लेते हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी साइंटिफिक एडवाइज़र जो है प्रोफेसर के विजय रघु राघवन, इनके द्वारा ये, इनके प्रेजेंस में ये चीज़ लॉन्च की गई है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब देखिए इनकी कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। ये जो सेंटर जो बनने वाली है ग्लोबल सेंटर, इस ये इससे कहा जा रहा है कि जो फिफ्टी परसेंट ऑफ एनर्जी जो होगी वो, वो रिन्यूएबल एनर्जीज के द्वारा बनाया जाएगा ट्वेंटी थर्टी तक। तो ये ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे ध्यान दे सकते हैं। अगला है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यू एच ओ, इनकी रिपोर्ट आई है कोविड नाइन्टीन की, जिसमें ये कहा जा रहा है जो कोविड नाइन्टीन मेडिकल वेस्ट फोर्सेस है उसको थ्रेट है टू एनवायरनमेंट और हेल्थ। यानी ये जो अभी एक रिपोर्ट आई है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, उनको ये कहा गया है कि ये जो कोविड नाइन्टीन है, ये जो वेस्ट पोर्स होते हैं उस वो waste pores poses threat to environment और हेल्थ, यानी एनवायरनमेंट और हेल्थ के लिए दोनों के लिए ये कुछ थ्रेट है। क्या कोविड नाइन्टीन मेडिकल वेस्ट, ठीक है।
तो जो कोविड नाइन्टीन के मेडिकल वेस्ट हो आप सभी को समझ में आएगी होगा, जिस तरीके की मास्क मास्क होते हैं, ऐसे बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें कहा जा रहा है कि जो टेस्टिंग किट्स होती हैं, मास्क होते हैं, सैनिटाइज़र की जो बॉटल्स होते हैं, आप सभी को पता है वो प्लास्टिक बॉटल्स में आते हैं और वो सारी चीज़ें एनवायरनमेंट को हेल्थ मतलब इफ़ेक्ट करती हैं। और ये जो मास्क हम लोग पहनते हैं, इसे अगर लोग बहुत ज़्यादा पहन लेते हैं तो उससे क्या है, ऑक्सीजन लेवल ऐसे ही घट जाएगी। प्रोटेक्ट तो करेगी बट उससे क्या होगा कि ऑक्सीजन आप लोगों को कम मिलेगी, तो इससे क्या हो सकता है कि हेल्थ की प्रॉब्लम वो बढ़ सकती है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ध्यान दीजिएगा, जहाँ ज़रूरत है वहीं पर मास्क पहनिएगा, जहाँ भीड़ है वहीं पर मास्क पहनिएगा। और बाकी अगर आप घर पे हैं, अकेले में हैं, तो आप जो ब्रीथ इन ब्रीथ आउट का जो एक्सरसाइज है वो आप करते रहिएगा, ताकि आपकी शरीर में ऑक्सीजन लेवल कभी घट ना जाए। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। तो यहाँ के डायरेक्टर जनरल कौन है? डॉक्टर टेड्रोस। और हेडक्वार्टर्स की बात करें जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला है I R D A I, यानी जो insurance regulatory and development authority of India, इन्होंने जो है इन्होंने इनेबल कर दिया है स्मॉल एंटरप्रेन्योर, जो स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स होते हैं उन लोगों को to tap insurance companies for surety bonds. ठीक है, तो श्योरिटी बॉन्ड्स होती हैं उस चीज़ में I R D A I इन्होंने इनेबल कर दिया जो स्मॉल एंटरप्राइज होते हैं उन लोगों की, ताकि इंश्योरेंस कंपनी को श्योरिटी बॉन्ड्स प्रोवाइड कर सकें। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है, बट ये उतनी इम्पोर्टेंट नहीं है एग्ज़ाम्स के लिए, तो आप ये चीज़ें थोड़ी सी अगर आप केयरलेस कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो बट हाँ, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ये I R D A I इसके बारे में आप ज़रूर जान लीजिएगा। इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 2000 में और हेडक्वार्टर्स की बात करें जो कि हैदराबाद तेलंगाना में है। ठीक है, एक अगली है दुकान नामक ये जो एप्लीकेशन है, इन्होंने और सिंपल इन दोनों ने मिलकर पार्टनरशिप किया है ताकि जो B N P L services हैं, बी एन पी एल का मतलब कुछ और नहीं है, बाय नाउ पे लेटर, ये जो सर्विसेज है ये अपने मर्चेंट्स को प्रोवाइड करने के लिए अभी कौन-कौन पार्टनरशिप किया है, दुकान और सिंपल, ये इन दोनों ने मिलकर अभी पार्टनरशिप किया है। होप आप सभी को पता होगा। देखिए जो भी मर्चेंट्स होते हैं, जिनका भी स्टोर्स होती हैं, उनको क्या है कुछ लोन की ज़रूरत पड़ती है, तो उन वो लोग क्या कर सकते हैं, प्रेजेंट में अभी बाई कर सकते हैं, बाद में कभी वो लोग पे करेंगे। तो ये सर्विसेज क्या है, दुकान जो एप्लीकेशन है उन उन मतलब उस ऐप में सिंपल ये एक फाइनेंशियल कंपनी टाइप है, तो इससे आपको आ, ये बेनिफिट मिल जाएगी। एक्चुअली ये जो सिंपल है ये मैक्सिमम डील किस चीज़ में करती है, बाय नाउ और पे लेटर, इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर ये अभी ज़्यादातर काम करती है। तो इसीलिए इन दोनों ने मिलकर अभी पार्टनरशिप किया हुआ है। अब बात कर लेते हैं सिंपल के बारे में। तो सिंपल की जो एस्टाब्लिशमेंट हुआ है वो 2015 में हुआ है और हेडक्वार्टर्स की बात करें जो कि बेंगलुरु कर्नाटका में है। और इसके जो को फाउंडर और प्रेजेंट टाइम की जो सीईओ हैं वो नित्यानंद शर्मा। ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। आशा करता हूँ कि आपको ये सारी चीज़ें समझ आ रही है। अगर आ रही है तो आप ज़रूर एक लाइक कर सकते हैं ताकि मैं भी इसी तरह आप लोगों को और प्रोवाइड कर सकूँ daily current affairs. अब अगली है कि श्रीलंका ने बाई किया है fuel from Indian Oil to face energy crisis. अब श्रीलंका में होप आप सभी को पता ही होगा कि वहाँ पर अभी कुछ इकोनॉमिक क्राइसिस हो रही है, फिनेंशियल क्राइसिस हो रही है, जिसमें क्या है कि आरबीआई ने उसमें हेल्प किया था कुछ। और एनर्जी क्राइसिस जो हो रही है उसमें अभी क्या किया है, इंडियन ऑयल के पास से अभी कुछ फ्यूल बाय किया है। तो ये चीज़ें आपको जो इंटरनेशनल अफेयर्स होती हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस होती हैं, उस चीज़ में आपको इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो श्रीलंका अभी न्यूज़ में है तो आपको श्रीलंका के बारे में थोड़ी सी जान लेना है। जैसे कि यहाँ के प्राइम मिनिस्टर को है महिंद्र, प्राइम मिनिस्टर कौन है, महिंद्रा राजापक्षे। और यहाँ का कैपिटल क्या है, पहले है कोलंबो और दूसरी है श्री जयवर्धनपुरा कोट्टे। और करेंसी की बात करें श्रीलंकन रूपी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। और बात कर लेते हैं इंडियन ऑयल के बारे में, तो ये एक इंडियन गवर्नमेंट की एक कंपनी है, ये गवर्नमेंट कंपनी है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगली न्यूज़ पे बात करते हैं, चाइना ने ऑनर किया है पीएलए गलवान जो कमांडर थे कुआई फाबाओ, इनको एज विंटर ओलंपिक्स के टॉर्च बियरर। अब इस ये क्या है आपको पता ही होगा, गलवान वैली जो क्लास हुआ था इसमें क्या हुआ था, एक जो पाकिस्तान लिबरेशन आर्मी के जो गलवान कमांडर थे कुआई फाजो, ये उस टाइम में वहाँ पर थे। इनको कहा जाता है कि उस टाइम जब वो ये क्लास हो रही थी उस वक्त बहुत सारे लोगों ने इनको ऊपर बहुत सारा अटैक किया है। तो अभी इस चीज़ को यानी इंडिया को टॉन्ट करने के लिए अभी क्या है कि ये जो कमांडर है इनको जो मिसाल होती है ना, वो आप सभी को पता होगा, ओलंपिक जब भी होती है तो एक टाइप की आ, मसाल जलाया जाता है। तो वो चीज़ करने के लिए विंटर ओलंपिक्स में वो चीज़ करने के लिए टॉर्च बेयरर ये चीज़ करने के लिए अभी इनको सेलेक्ट किया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। चाइना के बारे में आपको उतनी जानने की ज़रूरत नहीं है, बट हाँ दो चीज़ दो चार चीज़ें आप जान सकते हैं। और इससे इम्पोर्टेंट ये है कि ये जो अभी ओलंपिक्स हो रही है ये कब से कब तक होगी, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। वो है 4th फेब से लेकर ट्वेल्थ फेब तक ये चीज़ें हो रही है। एक और चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि आज यानी थर्ड यानी पिछला दिन को, यानी कल की बात है, तीन तारीख को इंडिया ने अपनी जो डिप्लोमेट्स है उनको भेजना मना कर दिया है। यानी अब इंडिया से भी कोई डिप्लोमेटिक जो यानी कोई डिप्लोमेट है वो अभी विंटर ओलंपिक्स को बाइकआउट कर दिया, मतलब वो लोग अभी नहीं जाएंगे। दूसरी बात, जो ओलंपिक्स की जो ओपनिंग सेरेमनी और जो क्लोजिंग सेरेमनी, ये जो दोनों जो चीज़ें हैं ये टेलीकास्ट की जाती है डीडी स्पोर्ट्स जो चैनल है उस पर, बट अब ये क्या है, ये दोनों नहीं किया जाएगा। हाँ, उसके बाद यानी ये दोनों इवेंट्स छोड़कर बाकी जो सारे स्पोर्ट्स है वो दिखाया जाएगा, क्योंकि इंडिया से एक गए हैं वो इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो उनको स्पोर्ट्स को कोई यहाँ पर मिस ना करे इसलिए। तो इस स्लाइड से इतनी सारी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला है न्यूजीलैंड के जो डेरिल मिचेल नामक ये जो प्लेयर है उन्होंने जीता है ICC spirit of cricket award जो कि 2021 में दिया गया था। फिर से बता रहा हूँ, न्यूजीलैंड के एक प्लेयर है जिनका नाम है डैरिल मिचेल, ये नामक क्रिकेटर है जिनको ICC spirit of cricket award जो कि 2021 में दिया गया था वो उनको मिला है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। आगे बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर जो कि है गेम्स 24/7। ये एक कंपनी है जिन्होंने अपॉइंट किया है ऋतिक रोशन जो कि एक फिल्म एक्टर है, बॉलीवुड के फिल्म एक्टर है, उनको as a brand ambassador of Rummy Circle. अब ये जो रमी सर्कल आप सभी को पता ही होगा, इसका बहुत सारा ऐड जो है आप लोग टीवीज़ में या सारी चीज़ों में देख सकते हैं। ये जितने भी कंपनीज है, जैसे रमी सर्कल हुआ, माइक इलेवन सर्कल हुआ, कैरम यू गेम्स, ये सारी चीज़ें, ये जो सारी गेम्स है ये किस कंपनी के अंडर में आती है, गेम्स 24/7, इसके अंडर में ये सारी प्लेटफॉर्म्स आती है, गेमिंग प्लेटफॉर्म। तो अभी ये क्या किया है गेम्स 24/7, इन्होंने ऋतिक रोशन जो कि एक बॉलीवुड एक्टर है उनको अपॉइंट कर दिया है एज ब्रांड एम्बेसडर, सिर्फ और सिर्फ का पर्टिकुलर किसमें, रमी सर्कल में। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। बात कर लेते हैं गेम्स 24/7 के बारे में, तो इसके जो को फाउंडर और सीईओ है वो है भाविन पांड्या जी, और इसके फाउंड किया गया था 2006 में और मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर्स है। ठीक है, अगला पढ़ते हैं, नॉर्थ कोरिया ने टेस्ट फायर किया है इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है हवासोंग 12। ये नामक एक बैलिस्टिक मिसाइल है जिसको किसने लॉन्च किया है, नॉर्थ कोरिया ने। तो अब बात करते हैं नॉर्थ कोरिया के बारे में। ये इसकी सेवेंथ टेस्ट फायर है जो कि किया हुआ है 2022 में, और इसका पर्पस क्या है, to verify the overall accuracy of missile, यानी इस मिसाइल की जो ओवरऑल एक्यूरेसी है इसको मेज़र करने के लिए ये मिसाइल को टेस्ट फायर किया गया है। अब बात कर लेते हैं नॉर्थ कोरिया के बारे में। तो वहाँ के जो सुप्रीम लीडर है वो है किम जोंग यून और कैपिटल है प्योंगयांग और करेंसी की बात करें नॉर्थ कोरियन वोन, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको रट लेना है। अगला है इंडियन नेवी ने कंडक्ट किया है flight test of Rafale M fighter jet. जो राफेल की जो एम फाइटर जेट है उसकी जो फ्लाइट्स है वो टेस्ट किया गया है किसके द्वारा, इंडियन नेवी के द्वारा, ठीक है। तो अब इंडियन नेवी की बात आ रही है तो इंडियन नेवी के बारे में जान लेते हैं। इनके जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ है वो है एडमिरल आर हरि कुमार, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला बात कर लेते हैं C M F R I का मतलब है central marine fishes research institute. इन्होंने आइडेंटिफी आइडेंटिफाई किया है एक नई स्पीसीज ऑफ फिश जिस जिसका नाम है कोम्बेरिडोस कोम्बेरिडोस पेलागुअस। ये नामक एक फ़िश है, उसे न्यू कैर कैरनगिड ये नामक एक, यानी इसकी जो स्पीसीज होती है उसी टाइप का एक एक फ़िश है जिसको इंडियन कोस्ट में आइडेंटिफाई किया है। और किसके द्वारा किया है, C M F R I यानी central marine fishes research institute के द्वारा, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान देनी है। ये जो न्यू स्पीसीज है ये एक्चुअल में क्वीन फिश की जो ग्रुप है ना उसके अंडर ये आती है और लोकली इसको कहा जाता है पोलावत्ता, ये नामक लोकली इसको बुलाया जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान देनी है। अगला है जो इंडियन क्रिकेट टीम यानी इंडियन इंडिया की एक क्रिकेटर है वुमेंस क्रिकेट में मिताली राज, इन्होंने सिक्योर किया है अपने, यानी इनको मिला है second rank in ICC women's ODI batting ranking. जो बैटिंग करते हैं उसमें रैंकिंग होता है, तो उसमें जो ICC women's ODI batting ranking जो थी उसमें से सेकंड पोजीशन कौन अभी लिए हैं, मिताली राज। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। अब पहली अब रैंकिंग बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे कि फर्स्ट रैंक में कौन है, ऑस्ट्रेलिया की एक प्लेयर है जिनका नाम है एलिसा हीली जो कि ऑस्ट्रेलिया की है। और सेकंड में कौन अभी मैंने बताया मिताली राज जो कि इंडिया की है। और थर्ड पोजीशन में है लिएजे ली जो कि साउथ अफ्रीका की है। अब बात कर लेते हैं टीम्स के बारे में कि कौन सा टीम टॉप में है, वो है पहली है ऑस्ट्रेलिया, सेकंड में है साउथ अफ्रीका और थर्ड में है इंग्लैंड। और इंडिया की जो अभी रैंकिंग देखा जाए तो वो है फोर्थ पोजीशन में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। और बात कर लेते हैं आईसीसी के बारे में यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के बारे में। तो इसमें टोटल 106 कंट्रीज़ मतलब इसके मेंबर्स हैं और इसके जो चेयरमैन है वो है न्यूजीलैंड के गेरक बार्कले ये है। और हेडक्वार्टर्स की बात करें जो कि दुबई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में है और इसे फाउंड किया गया था 1909 में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है।
अगला है एक बुक है जिसका नाम है India that is Bharat, coloniality civilisation constitu-, sorry constitution, ये नामक एक बुक है जिसके जो ऑथर है वो है जे साई दीपक, ये नामक इंसान है, इन्होंने इस बुक को, अ, लिखा है। तो इस बुक के बारे में आप देख सकते हैं, ये उसके फ्रंट पेज है और इसके बारे में आपको कुछ और जानना है तो आप यहाँ से जान सकते हैं। बल्कि इसके बारे में उतनी आपको डिटेल में जाना है तो आप जा सकते हैं, बट उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। और लेकिन ऑथर के बारे में आप जान सकते हैं जे साई दीपक, जो कि एक इनको एक अवार्ड मिला था young alumni achiever of, uh, achievers award, जो कि आईआईटी खड़गपुर के द्वारा दिया गया था 2019 में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला है वर्ल्ड, वर्ल्ड वेटलैंड्स डे, वो फरवरी सेकेंड को हर बार ऑब्जर्व किया जाता है और ये वर्ल्ड की है तो ये इसमें ध्यान दीजिएगा यूनाइटेड स्टेट्स इसमें ऐड हो जाती है। तो हर बार क्या है, यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा वर्ल्ड वेटलैंड्स डे वो ऑब्जर्व किया जाता है फरवरी सेकेंड को। किस चीज़ के लिए? जो बायोडाइवर्सिटी, वेटलैंड का मतलब आप सभी को पता ही होगा, जो बायोडाइवर्सिटी होती है उस चीज़ के लिए, ये उस चीज़ को कंजर्व करने के लिए और इसके बारे में अवेयरनेस प्रोवाइड करने के लिए ये डे को ऑब्जर्व किया जाता है। और इस बार की थीम की बात करें, wetlands action for people and nature, ये इस बार की थीम है। और सबसे पहली बार ये जो वर्ल्ड वेटलैंड्स डे ये ऑब्जर्व कब किया गया था? 1997 में, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब बात कर लेते हैं यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंटल एनवायरनमेंट प्रोग्राम के बारे में। तो इसके जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है वो है इंगर एंडरसन और टोटल मेंबर स्टेट्स कितने हैं? 193। और इसे फाउंड किया गया था 1972 में। और हेडक्वार्टर्स की बात करें केनिया, अ, नायरोबी में इसके हेडक्वार्टर्स है, ठीक है। तो इसी के साथ हम लोगों ने कंप्लीट किया है आज की यानी 4th फेब की जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है उसके बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप ज़रूर लाइक कर सकते हैं और शेयर करें उन सारी एजुकेशनल और टेलीग्राम ग्रुप्स में जहाँ पर आप ज्वाइन हैं, ताकि बहुत सारे बच्चे इस वीडियो के फ़ायदा उठा सकें। और अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर सकते हैं। और अगर आपको इस, अ, पीडीएफ चाहिए इस लेक्चर की तो आप ज़रूर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर चुका हूँ। तो मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।